वंदे मातरम साथियों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे और स्वस्थ होंगे और आने वाली आगामी सभी परीक्षाओं की तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। साथियों, जिस प्रकार से आप सभी को यहाँ पे अच्छे से क्लियर है, मेल सब इंस्पेक्टर से रिलेटेड जितने भी कैंडिडेट हैं आपकी सभी प्रक्रियाएं पूर्ण हो चुकी हैं, ठीक है। अब आपका केवल फाइनल रिजल्ट आना बाकी है, यानी हम कह सकते हैं आपकी जो फाइनल मेरिट लिस्ट है आनी बाकी है, ठीक है। तो साथियों, सौ नंबर में से सभी नंबर मिलाकर आपकी जो कट ऑफ है ये कितने नंबर तक रहने की संभावना है और आपका जो रिजल्ट है ये कब तक आने की संभावना है, साथियों इस वीडियो में हम सभी बातें आपसे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो प्यारे साथियों, सब इंस्पेक्टर से रिलेटेड जितने भी कैंडिडेट हैं आपकी जो फाइनल मेरिट लिस्ट है सौ नंबर में से कितने नंबर पे रहने की संभावना है हम आपसे यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। जैसे कि सबसे पहले जर्नल से रिलेटेड जितने भी कैंडिडेट हैं साथियों, आपके अगर यहाँ पे पैंसठ से सड़सठ नंबर है तो आप अपने आप को यहाँ पे सेफ जोन में मान सकते हैं, ठीक है। जर्नल से रिलेटेड जितने भी कैंडिडेट है साथियों पैंसठ से सड़सठ, ठीक है। इसके बाद प्यारे साथियों ई डब्ल्यू एस से रिलेटेड जितने भी कैंडिडेट हैं अगर आपके चौसठ से छियासठ नंबर हैं तो साथियों आप यहाँ पे सेफ जोन में मान सकते हैं, ठीक है। इसके बाद एस सी से रिलेटेड जितने भी कैंडिडेट हैं अगर आपके यहाँ पे सत्तावन से इकसठ के आसपास नंबर है तो आप यहाँ पे सेफ जोन में हो सकते हैं, ठीक है। इसके बाद बी सी बी से रिलेटेड जितने भी कैंडिडेट हैं अगर आपके यहाँ पे इकसठ से तिरसठ नंबर के आसपास स्कोर है तो आप अपने आप को यहाँ पे सेफ जोन में मान सकते हैं, ठीक है। इसके बाद बी सी ए से रिलेटेड जितने भी कैंडिडेट हैं अगर आपके यहाँ पे साठ से बासठ नंबर है तो साथियों आप अपने आप को यहाँ पे सेफ जोन में मान सकते हैं, ठीक है। अरे साथियों, ये जो कट ऑफ है ये सिर्फ हमारा एक अनुमान है, ठीक है। आपके सौ नंबर में से सभी नंबर मिलाकर जो कट ऑफ जाने वाली है कुछ इस नंबर के आसपास जाने वाली है, ठीक है। एक या दो नंबर साथियों ऊपर नीचे हो सकते हैं। अगर आपके इन नंबर के आसपास स्कोर है साथियों, एक दो नंबर ऊपर नीचे है तो साथियों कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी ये केवल एक अनुमान है, इसके आसपास में आपकी जो फाइनल मेरिट लिस्ट है जाने की संभावना रहेगी, ठीक है। और साथियों जो रिजल्ट है आपका, रिजल्ट आपका बहुत ही जल्द आपको देखने को मिलेगा। अभी साथियों तीन भर्तियों का जो रिजल्ट है इनमें से कभी भी किसी का भी रिजल्ट आ सकता है, जैसे फीमेल कांस्टेबल, फीमेल एस आई और मेल एस आई। आप सभी का जो रिजल्ट है साथियों दो नवंबर से पहले किसी भी एक भर्ती का रिजल्ट आने की संभावना है, ठीक है। फीमेल कांस्टेबल का भी आ सकता है, फीमेल एस आई का भी आ सकता है और मेल एस आई का भी आ सकता है, ठीक है। तो तीनों रिजल्ट में कोई भी एक रिजल्ट आने की संभावना है दो नवंबर तक, ठीक है। और प्यारे साथियों अगर दो नवंबर तक आपका रिजल्ट नहीं आया तो ये मान के चलिए तो दस नवंबर के आसपास प्यारे साथियों आपको आपका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और जिन भी कैंडिडेट का साथियों फाइनल में यहाँ पे सिलेक्शन हो जाए सभी को एडवांस में बेस्ट ऑफ लक। इस वीडियो में प्यारे साथियों इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो अपने साथियों तक इसे शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए सभी का धन्यवाद।